अब बढ़ते हैं बिहार की ओर, जहाँ RJD नेता को महंगी पड़ी CM नीतीश की आलोचना करना और आपत्तिजनक Facebook पोस्ट को लेकर गिरफ्तार हुए हैं।
बिल्कुल, और यहाँ पर जैसे कि तमाम इस वक्त ये बड़ी खबर यहाँ पर आ रही है और ऐसे में इसकी अगर ज़्यादा जानकारी के लिए आपको बता दें इस पूरे मामले को लेकर बिहार की एक खबर है और ऐसे में पूरे राजनीतिक गलियारे में इस मामले के सामने आते के साथ ही इस वक्त हलचल मच गई है और बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर आपत्तिजनक पोस्ट और शराबबंदी कानून हटा धता बताते हुए एक वीडियो वायरल करना एक राष्ट्रीय जनता दल RJD नेता को महंगा पड़ गया। Facebook पुलिस ने Facebook पेज पर अभद्र वीडियो शेयर करने के आरोप में मधुबनी के आरजेडी जिला उपाध्यक्ष सचिन कुमार चौधरी को गिरफ्तार कर लिया और मधुबनी पुलिस के तकनीकी सेल प्रभारी शैलेश कुमार के नेतृत्व में पुलिस ने RJD नेता सचिन कुमार चौधरी को उनके घर से गिरफ्तार कर लिया। सचिन कुमार चौधरी मधुबनी के जयनगर थाना क्षेत्र के बरी गांव निवासी बरी गांव के रहने वाले हैं और तकनीकी सेल के प्रभारी ने बताया कि गिरफ्तार आरोपित पर Facebook पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के के खिलाफ जारी वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल करने का आरोप है और आरोपित ने शराबबंदी कानून को धता बताते हुए वीडियो को वायरल किया है और आरोपित ने मुख्यमंत्री की बातों की आलोचना भी की है।